ओके, तो आज का हमारा टॉपिक है पीएच स्केल। ये है lecture number two, chapter number five, chemistry in everyday life. ठीक है, तो जिसने लास्ट लेक्चर नहीं देखा जाके पहले लास्ट लेक्चर देख लो, और जिसको पीएच स्केल समझना है चलो शुरू करते हैं लेक्चर को। तो देखो यहाँ पे क्या लिखा है पीएच स्केल से रिलेटेड। तो पीएच स्केल के बारे में यहाँ पे क्या लिखा है, use to measure strength of acid and base. ये एसिड और बेस की स्ट्रेंथ को मेजर करता है कौन, पीएच स्केल। जैसे थर्मोमीटर टेम्परेचर को मेजर करता है, वैसे जो पीएच स्केल होता है ये मेजर करता है strength of acid and base. ये मेजर करता है कि कितना हाइड्रोजन आयन की कंसंट्रेशन है सॉल्यूशन में। मान लो ये सॉल्यूशन है, इसमें हाइड्रोजन आयन की कंसंट्रेशन कितनी है, ये कौन मेजर करता है, पीएच स्केल। ठीक है, अब देखो यहाँ पे पी का मतलब क्या है, एच का मतलब क्या है। पी जो है जर्मन वर्ड है जिसे पोटेंज। ठीक है, पी क्या है, जर्मन वर्ड है जिसका नाम है पोटेंज, इंडिकेटर ऑफ स्ट्रेंथ। क्या बोलते हैं इसको इंग्लिश में, इंडिकेटर ऑफ स्ट्रेंथ। और एच जो है यहाँ पे हाइड्रोजन आयन की कंसंट्रेशन है। तो पी तो है पोटेंज मतलब इंडिकेटर ऑफ स्ट्रेंथ, और एच जो है हाइड्रोजन आयन की कंसंट्रेशन। यही तो मेजर करता है ये, measure hydrogen ion concentration present in solution. ठीक है, अब देखो जोरेंसन, ठीक है, इन 1909 पीएच स्केल दिया था उसने। pH scale and power of hydrogen ion concentration is called pH. ठीक है, तो पीएच को आप क्या बोलोगे, power of hydrogen ion concentration है, मतलब कितना हाइड्रोजन आयन है, वही वाली बात है। ठीक है, किसने दिया था, जोरेंसन ने 1909 में। अब देखो आप इसको कैसे लिखोगे, pH equal to minus log ten H plus, और ये H plus क्या है, फ्री आयन। अब देखो यहाँ पे क्या होता है, कुछ सॉल्यूशन में जो है हाइड्रोजन आयन फ्री नहीं होता है। ठीक है, कुछ सॉल्यूशन में हाइड्रोजन आयन फ्री नहीं होता है। तो इन सॉल्यूशन में क्या होता है जिसमें हाइड्रोजन आयन जो है फ्री में प्रेजेंट नहीं होता, यहाँ पे क्या होता है, जो H प्लस आयन है वो रिएक्ट कर लेता है वाटर के साथ और बना लेता है एच थ्री ओ प्लस, जिसको हम बोलते हैं हाइड्रोनियम आयन। ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो जाता है, हाइड्रोनियम आयन का फॉर्मेशन हो जाता है। तो अपन इसको ऐसे लिख रहे थे pH equal to minus log ten H plus, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे फ्री में हाइड्रोजन आयन प्रेजेंट थे, पर जब हाइड्रोजन आयन प्रेजेंट नहीं है तो वो वाटर के साथ रिएक्ट करके बना लेते हैं एच थ्री ओ प्लस, मतलब हाइड्रोनियम आयन। ठीक है, तो आप इसको ऐसा भी लिख सकते हो pH equal to minus log ten H three O plus. ठीक है, एच थ्री ओ प्लस क्यों आया, क्योंकि ऐसे सॉल्यूशन जिसमें हाइड्रोजन आयन प्रेजेंट नहीं होते फ्री फॉर्म में, वो रिएक्टिव फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं वाटर के साथ, और वाटर के साथ जब H प्लस रिएक्ट करेगा तो बनाएगा एच थ्री ओ प्लस। ठीक है, ये बात तुम्हें क्लियर हुई। अब देखो मैंने एक बात बताई थी कि ये मान लो पीएच स्केल है, तो मान लो यहाँ पे सेवन है, न्यूट्रल है, ठीक है, और सेवन से कम होता है एसिडिक होता है, सेवन से ज़्यादा होता है तो बेसिक होता है। जैसे मान लो zero one two three four five six, तो ये सब एसिडिक, eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen, तो ये सब क्या हो गए बेसिक, और सेवन जो हो गया न्यूट्रल हो गया, तो पीएच ऑफ न्यूट्रल सॉल्यूशन जो होता है सेवन होता है। मान लो एसिड क्या करता है, H प्लस देता है, सबको पता है एसिड जो है H प्लस देता है, और अगर H प्लस ज़्यादा होंगे तो पीएच कम होगी या ज़्यादा होगी, पीएच कम होगी, क्यों? क्योंकि देखो यहाँ पे मान लो सात पीएच है और कम होगी तभी तो एसिडिक होगी, और एसिड क्या करता है, एच प्लस देगा, और एच प्लस जितना ज़्यादा एसिडिक कैरेक्टर उतना ज़्यादा, मतलब पीएच जो है सात से कम, तो जब पीएच वैल्यू कम मतलब एच प्लस जो है ज़्यादा है। समझ में आ रही है बात? ठीक है। अब देखो the concentration of H plus and O H minus ion for neutral water is one into ten to power minus seven mole per litre. ठीक है, जो न्यूट्रल वाटर है उसके लिए कंसंट्रेशन ऑफ एच प्लस और ओ एच माइनस कितनी है, वन इंटू टेन टू पावर माइनस सेवन। तो आप पी एच ऐसे लिख सकते हो, ठीक है, लॉग में दे रखी है यहाँ पे, और यहाँ पे आंसर जो है सेवन आएगा क्योंकि न्यूट्रल सॉल्यूशन है। ठीक है, अब आगे चलते हैं। देखो यहाँ पे लिखा हुआ है सेवन पे न्यूट्रल, मतलब इसका एग्जाम्पल हो गया प्योर वाटर, और इधर हो गया बेसिक, इधर हो गया एसिडिक। ठीक है, तो यहाँ पे जैसा लिखा है वैसे आपको बना के आना है। सब्सटेंस हैविंग एसिडिक पीएच, जैसे एच सी एल हो गया, गैस्ट्रिक जूस हो गया, दूध हो गया आपका, दही हो गया, लेमन जूस हो गया, टोमेटो हो गया, ऑरेंज हो गया, तो ये सब क्या है, एसिडिक। ठीक है, और इधर क्या है, सब्सटेंस हैविंग बेसिक पीएच, जैसे एन ए ओ एच, ब्लड हो गया, सोप सॉल्यूशन, कोल्ड ड्रिंक। ठीक है, अच्छा ब्लड की पीएच सेवन पॉइंट फोर होती है तो सात से ज़्यादा मतलब बेसिक ही है। ठीक है, और सोडा हो गया, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया हो गया, तो ये आपको लिख के आना है इस तरह से। ठीक है, चलो आगे चलते हैं। आगे बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, importance of pH in daily life. ठीक है, तो सबसे पहला एग्जांपल यहाँ पे दे रखा है acidity in stomach, feeling of burning and pain in stomach due to acidity. पेट में एसिडिटी होती है जिससे जलन होता है, दर्द होता है, बर्निंग मतलब जलन, पेन मतलब दर्द, स्टमक में दर्द हो रहा है, जलन हो रही है, क्यों? क्योंकि वहाँ पे एसिडिटी हो रही है। मतलब क्या होता है वहाँ पे कि एच सी एल जो है नॉर्मल अमाउंट से ज़्यादा बन जाता है। ठीक है, यहाँ पे लिखा है मोर क्वांटिटी में जो है एच सी एल बन जाता है हमारे गैस्ट्रिक जूस में, हमारे स्टमक में, जिससे क्या होता है हमें बर्निंग होती है, पेन होता है हमारे स्टमक में। ठीक है, फिर हम लेते हैं एंटा एसिड, वीक बेस लेते हैं ताकि वो एसिडिटी को कम करे, जैसे मिल्क ऑफ मैग्नीशिया जिसको हम बोलते हैं एम जी ओ एच का whole twice to relieve this problem. ठीक है, ये क्या करता है मिल्क ऑफ मैग्नीशिया, ये न्यूट्रलाइज कर देता है, क्योंकि एसिडिटी हो रही है और अपन बेस दे रहे हैं तो एसिड प्लस बेस क्या हो जाएगा, न्यूट्रल, तो ये न्यूट्रलाइज कर देता है हाई अमाउंट ऑफ एसिड जो कि हमारे स्टमक में प्रेजेंट है। ठीक है, अब देखो टूथ डिके, इसको मैं पहले समझा देता हूँ तुम्हें कि हमारी जो माउथ की पीएच होती है ना, हमारे मुंह की पीएच वो 6.5 होती है, मतलब एसिडिक होती है। ठीक है, पर जब हम खाना खाते हैं, ठीक है, तो वो खाना क्या होता है हमारे दांतों में लग जाता है, हम ब्रश तो करते नहीं खाना खाने के बाद सुबह, वो हमारे दांतों में लग जाता है। फिर बैक्टीरिया क्या करते हैं उन खाने को डिकम्पोज करते हैं और एसिडिक जो नेचर है वो रिलीज करते हैं। देखो यहाँ पे लिखा है the bacteria present in mouth produce acid by the reaction with remaining food found in teeth. जो हमारे दांत हैं उनको खाना बना के वो रिएक्शन शो करते हैं और एसिड जो है रिलीज करते हैं। और अगर हमारा माउथ का पीएच जो है 5.5 से कम हो जाता है तो हमारे इनेमल जो है स्टार्ट हो जाते हैं डीके होना, सड़ना। ठीक है, हमारे दांत जो है सड़ना स्टार्ट हो जाते हैं, इसलिए बोलते हैं खाना खाने के बाद ब्रश करना चाहिए। ठीक है, तो करा करना आपसे। अब देखो यहाँ पे लिखा हुआ भी है, so toothpaste should be done after food. ठीक है, या फिर आप जो है माउथ को वॉश कर सकते हो, ठीक है, बेसिक सॉल्यूशन से, जिससे हम कंट्रोल कर सके हमारा टूथ डिके, दांतों को सड़ने से बचा सके।
अब देखो स्टिंग ऑफ इंसेक्ट, कोई कीड़ा काट जाए आपको, जैसे हनी बी, एंट, स्पाइडर, जो ये क्या करते हैं, सिक्रेट कर देते हैं एसिड। जब हमारी स्किन की कॉन्टेक्ट में आते हैं, काटते हैं ना, तो एसिड सिक्रेट कर देते हैं। जैसे मैंने आपको बोला था एंट में होता है फॉर्मिक एसिड, ठीक है। If at that time we use basic salt like NaHCO3, sodium hydrogen carbonate at that place, then the effect of acid be neutralize. और अगर हम उस टाइम जो है सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट का यूज़ कर लेते हैं तो वो न्यूट्रलाइज कर सकते हैं हम, क्योंकि ये वीक एसिड है और ये वीक बेस है, ठीक है। अब देखो acid rain, rain water considered as pure water, but nowadays it pH value decreases because of pollution. Pollution कितना करते हैं हम, और पॉल्यूशन की वजह से क्या होता है, एसिड रेन होती है जिसका पीएच जो है सात से कम होता है। जनरली तो क्या बोलते हैं हम रेन वाटर को प्योर वाटर, पर पॉल्यूशन बढ़ता जा रहा है जिसकी वजह से क्या हो रहा है, एसिड रेन हो रही है, एसिडिक पीएच की रेन हो रही है, ठीक है। This type of rain is called acid rain, जो कि क्या करती है, रिवर को, हमारी सॉइल को अफेक्ट करती है, सब चीज़ को अफेक्ट करती है। और ये हो क्यों रही है, क्योंकि हम पॉल्यूशन बढ़ा रहे हैं, ठीक है। तो देखो यहाँ पे लिखा है so it affect crop, living organism and all ecosystem. ये क्या करता है, क्रॉप को भी अफेक्ट करता है, हमें भी अफेक्ट करता है, और पूरे इकोसिस्टम को जो है ये अफेक्ट करता है। कौन, एसिड रेन। और एसिड रेन हो क्यों रही है, क्योंकि हम बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन कर रहे हैं। तो एसिड रेन को हम कंट्रोल कर सकते हैं कि पॉल्यूशन हम कम करेंगे तो एसिड रेन जो है कंट्रोल हो सकती है, ठीक है। एसिड रेन नहीं होगी अगर हम पॉल्यूशन नहीं करेंगे तो, ठीक। अगला देखो pH of soil. The crop seeded in soil can be selected by determining the value of pH of soil. जो भी हम फसल उगाने वाले हैं, जहाँ भी हम बीज बोने वाले हैं, उस सोइल की पीएच भी हमें देखनी चाहिए, ठीक है। और सोइल की बेस्ट पीएच क्या होती है, 5.5 से 6.5, ये बात तुम्हें ध्यान रखनी है। तो पीएच का रोल सोइल में भी है, ठीक है। It is also determine the use of suitable fertilizer due to which good crop is obtained, ठीक है। ये क्या करता है, also determine the use of suitable fertilizer, के कौन सा जो फर्टिलाइजर है वो सुटेबल है सोइल के लिए, ये भी हमें पता लग जाता है उसकी पीएच से, ठीक है। तो ये आपका टॉपिक हो गया पीएच से रिलेटेड। अब अगले लेक्चर में हम देखेंगे यूजेस, कंपाउंड देखेंगे थोड़े जो कि आपके सिलेबस में है, साथ में उनके यूजेस और केमिकल रिएक्शन जो वो कंपाउंड बनते कैसे हैं, ठीक है। Thank you so much, thanks for watching, keep support, thank you. अगर किसी को इस पीडीएफ की नीड है तो मेरे को डायरेक्ट मैसेज कर देना, मैंने INSTAGRAM की लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। Thank you.